आज हम जिस्त विशेगों लेकर बात कर रहे हैं वो विशेग है कुरुशी, मंडी और व्यापरियों की बीच की साथगाड आएए देखते हैं क्या है मामला राजस्व की चूरी कर रहे हैं व्यापरी और प्रुशी उपज जाजना का करवचारियों की साथगाड होनी की बात सामने आएए दिए महारस्ट राच्चे के जीलों में धान, गिवू, आदी की भारी माम को देखते हुए व्यापरी वरक मध्य प्रदेश के जीलों में खरीदी कर कई तन माल रोज गोंदिया शहर के रास्ते से महारस्ट के नाकपूर के मंडी में भेशते हैं लेकिन इस सफेद धंदे के पीछे अपना मुनाफ़ा अधिक कमानी के चक्कर में शाशन और प्रशाशन को लाखो रुपए का राजस्व का चुना भी लगा रहे हैं तो जिसमें खुले आम तोर पर शाशन को लूटा जा रहा है इन दोनों नाकों से होकर मार महारस्ट की सिमाओं में पहुँचाए जाता है ऐसे में इन जाच नाकों पर भारी बात्रा में राजस्व की चोरी का खेल गापारी और कुरुशी उपज जाच नाका करमचारियों की साठगाट से किया जाता है शाशन को लगता है कि क्षेत्र में कम मात्रा में दूसरे राज्य का कुरुशी उपज निर्यात हो रहा है जबकि जमीनी हगिर्कत कुछ और ये होती है आईए देखते हैं पूरा मामला क्या है आम तोर पर एक व्यापारी लगबग हर दो तिन दिनों की आड में चार पाच ट्रक माल भीजता है लेकिन इन नाको पर निग्राइन रखने और रसीत काटने वाले करमचारी और उपनी रिक्षक श्रेनी आदी के लोग मिलकर इन गाडियों को कम तर आखते हुए पंजी में दर्शाते है और फिर जहां एक गाड़ी के लिए जितने रुपए राजस्वल लिए जाने चाहिए उसके बदले एक तिहाई रुपए लेकर अपनी जेबे गरम करते है इसके लिए बकाइदा दुकान पहुष सेवा भी प्रुशी उपद जाच नाका के करमचारी उपलब्द करवाते है मतलब व्यापारी के दोनों हातों में मलाई उदारन के तोर पर यदी एक ट्रुक के लिए जाच नाके में यदी 1500 रुपए की रसित काटी जानी चाहिए और व्यापारी ने एक सप्ता में यदी 20 ट्रुक माल भेजा है तो करमचारी केवल 3-4 ट्रुक को उचित राजस्वा में दर्शाएगा जबकि अन्य ट्रुक के लिए केवल 500 रुपए व्यापारी से लेगा और यह 500 रुपए वह हर सप्ता व्यापारी के दुकान में जाकर एक मुष्ट लेता है अधिकारी की आखों में धूल जोक कर या बड़ी साड़ गाट इस बात को लेकर अधिकारी की आखों में धूल जोक रहे है या उनकी भी कोई साड़ गाट है वह कहां नहीं जा सकता है हाला कि कुछ दिनों पूर्व कुछ व्यापारीयों ने मिلकर एक ऐसे ही गोरक धंदा कर राजस्व चोरी करने वाले व्यापारी की पट्टी खोली थी जिसके बाद कुछ दिनों तक व्यापारियों में तनाव का माहुल रहा लेकिन आकिरकार यह मामला भी शान्त हो गया सूट्रों की माने तो उक्त गोरक धंदा कर राजस्व चोरी करने वाले बड़े व्यापारी ने अपने पैसो की ताकत के आगे दूसरे व्यापारियों का मुव बन कर दिया और बकाइदा यह विरोध उसने सहयम की दुकान में गोंधिया के व्यापारियों को भुला कर इस बाबत मीटिंग भी की थी जिसके बाद अन्य व्यापारियों को भी उक्त मंडी जाच करमचारियों के सहयोग की बात खुले तोर पर सामने आ रही है हाला कि जल्दी इस बात को लेकर व्यापारियों के नाम वब रश्ट करमचारियों के नाम सबूत के साथ उजागर होने की प्रबल संभावनाय सूट्रों के हवाले से आ रही है कुछ इस तरह व्यापारी और प्रुशी उपर जाच नाका करमचारी लाखों का राजस्व चोरी कर रहे हैं पूरे मामले में अधिकारियों के उदासिंता के चलते नाके के करमचारियों का गोरब धन्दा बड़े जोरोशोरों से चल रहा है इस पूरे मामले पर गवंता से जाच कर रहे है आने वाले सब्ता देखेंगे आप मेरे साथ व्यापारीयों की और जाच करमचारयों की बीच के रिष्टे का क्या है राज MNS News Live की खबरे देखने के लिए प्ले स्टोर से आज ही MNS Hindi आप डाउनलोड कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए दर्शों को तब तक नमस्कार